2 सितंबर सन उन्नीस सौ चौरानबे को पुलिस की बर्बरता का तांडव याद कर आज भी उत्तराखंड के राज्य आंदोलनकारी सिहर उठते हैं। पर्वतीय राज उत्तराखंड की मांग को लेकर उस समय रैली निकाल रहे निहत्थे आंदोलनकारियों पर पुलिस द्वारा गोलियाँ बरसाई गईं, जिसमें एक पुलिस अधिकारी के साथ ही मसूरी के छह लोग शहीद हो गए थे। अब भले ही उत्तराखंड अलग राज्य है, लेकिन इस अलग राज्य के लिए लोगों को कड़ा संघर्ष करना पड़ा। कई राज्य आंदोलनकारी उस पीड़ा से अब भी ग्रसित हैं। एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को खटीमा गोलीकांड में कई लोगों की शहादत के बाद पर्यटन नगर मसूरी में भी उत्तराखंड राज्य आंदोलनकारियों द्वारा 2 सितंबर को शांतिपूर्वक जुलूस निकाला जा रहा था। शहीद स्थल झूला घर पर पुलिस द्वारा उन्हें चारों ओर से घेर लिया गया और उन पर गोलियाँ बरसाई गई, जिसमें मसूरी के छह लोग शहीद हो गए। इस बारे में उत्तराखंड राज्य आंदोलनकारी जयप्रकाश उत्तराखंडी बताते हैं कि वो दिन इतिहास के पन्नों में काले दिवस के रूप में दर्ज हो गया है।
मैं आपकी गिनती को सही कर दूँ, उसके अंदर सात शहादतें हुई। दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे को उत्तराखंड आंदोलन का पे जो गोली चली मसूरी शहीद स्थल पर, जो झूला घरा शहीद स्थल है, उसमें सात शहादतें हुई। उसमें छह हमारे साथी थे, दो बहनें थी हमारी, बेलमती चौहान और हंसा धनाई, चार अन्य साथी थे और Umakant Tripathi, he was the DYSP, वो उस समय के अंदर डीएसपी थे पुलिस के, वो भी हमारे कॉज के लिए शहीद हुए उत्तराखंड आंदोलन के अंदर। तो वो भी हम उनको भी शहीदों में मानते हैं। उस समय मंजर बहुत खराब था, बहुत, जिसको हम कह सकते हैं कि इतना भयावह मंजर मैंने अपने जीवन में नहीं देखा, क्योंकि एक सितंबर को गोलीकांड जब खटीमा का हो गया तो हम सब साथी जो है उस समय मीटिंग कर रहे थे हैकमैन होटल के अंदर, और हम जब मीटिंग करके शाम को लौटे, थाने के नीचे से गुजरते हुए झूलाघर की तरफ जाते हुए हमको, हमने थाने के ऊपर देखा तो वहाँ पूरी रैपिड एक्शन फोर्स, पीएससी और पुलिस के ट्रक आ चुके थे और ऊपर जो है उनको ट्रेन किया जा रहा था पुलिस वालों को कि आपको कैसे जो है डील करना है, क्योंकि हमने दूसरे दिन दो सितंबर को खटीमा के विरोध में एक रैली का आयोजन कर रखा था झूलाघर पे, जो हमारा उस दिनों उत्तराखंड संयुक्त संघर्ष समिति का दफ्तर होता था, जिसमें आज जो शहीद स्थल है। तो सुबह जब हम साढ़े आठ बजे वहाँ पर आए तो पुलिस ने हमको चारों तरफ से घेर लिया। उसमें रैपिड एक्शन फोर्स, पीएससी और रातों रात जो है डीएम थे उस समय राकेश बहादुर सिंह, उन्होंने रातों रात जो यहाँ का थानेदार था रमनपाल सिंह जी, उनको चेंज करके किशन सिंह तालान को यहाँ को रातों रात कार्यवाहक ऐसो बना दिया। वो आया, वो सीधा रिवॉल्वर लहराते हुए घटना वहाँ पर जो है सही दफ्तर पर आया और उसने पहले हमको चेतावनी दी कि आप गिरफ्तारियाँ दे दीजिए वरना गोलियाँ चला दीजिए। तो हम करीबन कुछ साथी जो थे वहाँ पर, जो हम लीडर थे पूरे आंदोलन के, हुकम सिंह पंवार साहब के नेतृत्व में चल रहे थे, मैं जनरल सेक्रेटरी था उस समय उत्तराखंड संयुक्त संघर्ष समिति का, हम लोगों ने गिरफ्तारियाँ दी। हमारी गिरफ्तारी के बाद अब हम भट्टे तक पहुंचे, तब तक यहाँ उमाकांत त्रिपाठी मारे जा चुके थे और छह साथी हमारे शहीद हो चुके थे और मसूरी के अंदर बर्बरता पूरी तरह से फैल गई थी। बहुत सारे लोग उसमें घायल हुए, बहुत सारे लोगों का जो है उसके अंदर जो है उसके अंदर बहुत बुरी तरह से दमन हुआ और शहीद स्थल जो है पुलिस ने कब्जा कर।
राज्य आंदोलनकारी देवी गोदियाल ने कहा कि उत्तराखंड राज्य आंदोलन में सभी लोगों ने बढ़ चढ़कर भागीदारी निभाई और 2 सितंबर को शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे लोगों पर पुलिस ने गोलियाँ बरसानी शुरू कर दी। राज्य आंदोलन में शहीद हुए राय सिंह बंगारी के पुत्र रवि राज सिंह बंगारी ने कहा कि उनके पिता भी शांतिपूर्वक जुलूस में शामिल होकर झूला घर पर पहुँचे तो पुलिस ने उन्हें गोली मार दी, जिसमें वो शहीद हो गए।
आज का दिन जैसे हम खटीमा के हमारे को शाम को पता चला कि एक तारीख को खटीमा के अंदर जो है हमारे साथियों के साथ जो है अन्याय हो गया और वहाँ कुछ शहादतें हो गई। हम उनकी शहादतों को नमन करने के लिए दो तारीख को एकत्रित हुए सुबह नौ बजे। हमने कहा हम उनको जो है श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे और आगे की कार्रवाई पे चलेंगे। हमारे कुछ साथी हर 24 घंटे के जो है अंतराल में हमारे साथी जो है पाँच पाँच साथी जो है वहाँ पर शहीद स्थल पर धरना देते थे 24 घंटे का। उससे पहले दिन मैंने भी दिया था, मैं भी 24 घंटे के लिए बैठा था। सभी लोग थे, हमारे बड़े सीनियर लोग थे, नौजवान लोग थे, सारे लोग थे। तो सबने मिलजुल कर तो हम जैसे ही अगले दिन खटीमा के शहीदों को हम नमन करने आए थे, सदा सुमन अर्पित करने आए थे, तो हमारे चारों तरफ से हमको जो है पुलिस ने घेर दिया। हमने जब जानना चाहा कि हमारे ये पांच साथी कहाँ गए, इनको लेकर कहाँ चले गए आप लोग, हमारे ये आंदोलनकारी साथी कहाँ कहाँ विलुप्त हो गए, किस जगह जिंदा है या मुर्दा है, तो सर सरकार की तरफ से कोई जवाब नहीं हुआ। मजिस्ट्रेट, एडीएम और ये सर, तमाम पुलिस फोर्स थी, वो कोई जवाब नहीं दे पाए। साथ ही उसके क्या होता है परिदृश्य देखिए, उसका परिदृश्य क्या होता है कि नौ बजे हम एकत्रित होते हैं और जब नौ बजे हम इकट्ठा होते हैं तो पुलिस और स्थानीय प्रशासन हमको कहती है कि आप यहाँ पर आ, ये कंडोलेंस नहीं कर सकते, एक सौ चवालीस लग चुकी है। हमने कहा कि भाई कंडोलेंस करने के लिए हम यहाँ आए हैं और हम आंदोलनकारी साथी हैं, इसलिए हम अपने साथियों के लिए जो खटीमा में शहीद हुए हैं उनके स्मृति में हम यहाँ कंडोलेंस करेंगे। पुलिस को 144 है, 244 है, पाँच सौ सैंतालीस, जितनी धाराएं लगानी है वो लगाए। हम बिल्कुल शहीद चौक पर जो है सड़क पर बैठ गए, हमने श्रद्धा सुमन अर्पित किए। उसके बाद एक सेकंड, हमने उसके बाद हमारे को उन तमाम पुलिस ने एक कॉल दी कि आपको यहाँ से हटना पड़ेगा। अरे हमने कहा हम राज्य प्राप्ति करने के बाद ही इस आंदोलन से हटेंगे, ऐसे नहीं हटने वाले। तो आपको ताजुब होगा कि पुलिस आई हेलमेट के साथ, एडमिनिस्ट्रेशन आया हेलमेट के साथ, पूरे डंडे और ये आपकी राइफलों के साथ। ऐसा हुआ जैसे कि हम आंदोलनकारी नहीं हैं, हम कहीं किसी क्षेत्र से निकले हुए जो है कोई डकैत हैं। इस तरह का व्यवहार अगर प्रशासन करता है तो लगता है आंदोलनकारी साथियों को उनका भड़कना स्वाभाविक था। उसमें नौजवान भी थे, बुजुर्ग भी थे।
खटीमा गोली कांड के इस अवसर पर इस राज्य के प्रति पूरे तमाम राज्यवासियों की संपत्ति है और राज्य आंदोलनकारियों की बड़ी एक उपलब्धि रही कि आज राज्य 30 साल में प्रवेश कर गया। परंतु खेद का विषय है, जिस राज्य को 30 साल में पांच मुख्यमंत्री होने चाहिए थे, उस प्रदेश की राजनीतिक अस्थिरता से अवगत हो रहा है कि लगभग 15 मुख्यमंत्री भाजपा और कांग्रेस ने बारी बारी से इस राज्य को दिए। इस राज्य का इन 30 सालों में जिस प्रकार से आर्थिक और सामाजिक दोहन हुआ है, उससे ये प्रतीत हो रहा है कि आने वाले पाँच सालों में ये राज्य में कुछ बचेगा नहीं। जिस तरह के इन 30 सालों के सफर में इस राज्य के आंदोलनकारियों ने और इस राज्य की जनता ने जो सपने लिए थे, जल, जंगल, जमीन और रोजगार के सवाल को लेकर के एक बहुत बड़ा आंदोलन हुआ और उस आंदोलन की पीछे ये अवधारणा थी कि यहाँ का बेरोजगार बाहर न जाए, इस राज्य का पलायन न हो, इस राज्य की जो प्राकृतिक संपदा है, जल, जंगल, जमीन, जो बड़ी संपदाएं हैं, उनका संरक्षण हो।
Rabindranath Tagore University, Bhopal, only private university in MP to be NIRF ranked for five consecutive years. जहां है 600 से ज्यादा company tie-ups for placements, Atal Incubation Center for nurturing startups, industry academia collaboration for exposure of real industry world, 20 centers of excellence for research, साथ ही ग्लोबल फेस्टिवल विश्व रंग में शामिल होने का अवसर देता है। Rabindranath Tagore University, unlocking potential.
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।